पाँच हज़ार रुपये पर मंथ Invest करके आप अगले बीस साल में कितने पैसे बना सकते हैं, देख लेते हैं। तो अगर हम सबसे पहले आरडी यानी कि रिकरिंग डिपॉजिट की बात कर लेते हैं तो आरडी के अंदर अगर आप डालते हैं पाँच हज़ार रुपये पर मंथ, जो कि मैंने यहाँ पे चूज़ किया है, इन्वेस्टमेंट पीरियड अगर हम चूज़ कर लेते हैं बीस साल का, और रेट ऑफ रिटर्न्स अगर हम यहाँ पे चूज़ कर लेते हैं सेवन परसेंट के, सेवन परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट मैंने हायर रेंज पे लिया है, जिससे कि किसी को कंप्लेन ना हो कि मैंने कम रेट ऑफ इंटरेस्ट चूज़ किया है। उसके बाद अगर हम इंटरेस्ट फ्रीक्वेंसी की बात करते हैं और इंटरेस्ट फ्रीक्वेंसी हम यहाँ पर चूज़ करते हैं क्वार्टरली, जो कि जनरली आरडी केस में होती है, और टैक्स रेट को अभी के लिए कर देते हैं जीरो, इसके पास बाद में आएंगे और मैं इसको कर देता हूँ सबमिट। तो फाइनली हमारे पास जो टोटल कैलकुलेशन आती है वो आती है कुछ इस तरीके से, यानी कि बीस साल में आपने Invest किए हैं बारह लाख रुपए, जिसके ऊपर आपको इंटरेस्ट मिलता है चौदह लाख अस्सी हज़ार रुपये के आसपास का। टोटल कॉर्पस आपका बन जाता है छब्बीस लाख अस्सी हज़ार रुपये के आसपास का, जो कि फाइनली पोस्ट टैक्स अमाउंट अभी दिखा रहा है छब्बीस लाख अस्सी हज़ार रुपये के आसपास का। लेकिन अगर मैं यहाँ पर टैक्स रेट को कर देता हूँ टेन परसेंट, यानी कि अगर आप टेन परसेंट के टैक्स रेट के स्लैब में आते हैं और मैं इसको कर देता हूँ सबमिट, तो आपके पोस्ट टैक्स अमाउंट जो आपके पास आता है, यानी कि टैक्स कटने के बाद जो आपका पैसा मिलेगा वो मिलेगा पच्चीस लाख चौबीस हज़ार रुपये के आसपास का। यानी कि आपको बीस साल बाद जो भी आपने पैसा Invest किया है उसका ऑलमोस्ट डबल तो मिल ही जाता है। ये तो हो गई आरडी की बात। अब हम आ जाते हैं पीपीएफ कैलकुलेटर के पास कि अगर कोई इन्वेस्टर अपना पैसा Invest करता है पीपीएफ के अंदर, पीपीएफ का करंट रेट ऑफ इंटरेस्ट चल रहा है सेवन पॉइंट वन परसेंट का और ईयरली इन्वेस्टमेंट हमने यहाँ पे चूज़ की है सिक्सटी थाउजेंड, यानी कि पाँच हज़ार रुपये पर मंथ। पाँच हज़ार को आप ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्सटी थाउजेंड आ जाएगा। ड्यूरेशन ऑफ इन्वेस्टमेंट हमने चूज़ किया है ट्वेंटी ईयर्स का, तो बारह लाख रुपए की इन्वेस्टमेंट पे फाइनली आपको पीपीएफ से पैसा मिलता है छब्बीस लाख तिरसठ हज़ार तीन सौ पंद्रह रुपए का। तो ये आपकी टेक होम वैल्यू है, यानी कि आप छब्बीस लाख तिरसठ हज़ार रुपए अपने घर ले जा सकते हैं। इसके ऊपर आपको कोई भी टैक्स नहीं पे करना होता, जैसे कि पीपीएफ में सब लोग जानते हैं। तो आरडी के मुकाबले आपको पीपीएफ ने थोड़े से एक्स्ट्रा रिटर्न्स तो दिए हैं। अब हम आ जाते हैं आज के इस वीडियो के टॉपिक यानी कि म्यूचुअल फंड के ऊपर। तो अगर आप यही पैसा Invest करते हैं mutual funds के अंदर, तो मैं आ जाता हूँ एक SIP कैलकुलेटर के पास, और SIP कैलकुलेटर में हमने जो मंथली इन्वेस्टमेंट अमाउंट चूज़ किया है वो हम यहाँ पे चूज़ कर लेते हैं पाँच हज़ार रुपये। तो मैंने यहाँ पे डाल दिया पाँच हज़ार। एक्सपेक्टेड ग्रोथ रेट को हम चूज़ करेंगे यहाँ पर लगभग तेरह परसेंट, जो कि मुझे लगता है कि सही ग्रोथ रेट है। इन्वेस्टमेंट ड्यूरेशन हम यहाँ पे चूज़ कर लेंगे ट्वेंटी ईयर्स का, ट्वेंटी ईयर्स। स्टेप अप की अभी हम बात नहीं करेंगे, स्टेप अप हमने रख लिया है जीरो। तो आपने जो अपना पैसा Invest किया है, फिर से वही बात आ जाती है कि आपने Invest किए हैं बारह लाख रुपए, बारह लाख रुपए पर तेरह परसेंट की ग्रोथ रेट के हिसाब से आपको फाइनल अमाउंट मिलता है सत्तावन लाख सत्ताईस हज़ार रुपए का, और आपको जो पोटेंशियल कैपिटल गेन है वो है पैंतालीस लाख सत्ताईस हज़ार रुपए। तो जो भी पैसा आप Invest कर रहे हैं बारह लाख रुपए, आपको यहाँ पर मिल रहे हैं ऑलमोस्ट अराउंड पाँच गुना ज़्यादा पैसा। मतलब ठीक है, अब इसके ऊपर टैक्स भी लगेगा, टैक्स की बात भी करते हैं। तो आपको जो टैक्स लगेगा वो लगेगा पैंतालीस लाख सत्ताईस हज़ार रुपये वाले अमाउंट पे, यानी कि यहाँ पर टैक्स लगेगा आपका एल टी सी जी टैक्स, यानी कि long term capital gain tax, जो कि लगता है फ्लैट टेन परसेंट।
on capital gains above one lakh rupees. तो सीधी सीधी बात यह है कि अगर आप इस 45 लाख रुपए में से एक लाख रुपए माइनस कर देते हैं, यानी कि आपके पास हो जाते हैं चौवालीस लाख रुपए, यानी कि उन चौवालीस लाख रुपए पे आपको टैक्स पे करना होगा चार लाख चालीस हज़ार रुपए का। मतलब हम सीधे सीधे राउंड फिगर की बात कर रहे हैं, ज़्यादा बड़ी कैलकुलेशंस में हम नहीं जाएंगे। तो सत्तावन लाख सत्ताईस हज़ार रुपये में से अगर आप माइनस कर देते हैं चार लाख चालीस हज़ार रुपये, तो आपके पास यहाँ पर बचते हैं लगभग बावन लाख सतासी हज़ार रुपये, या अभी के लिए हम मान लेते हैं तिरपन लाख रुपए। तो फाइनल अमाउंट को हम पाँच गुना तो नहीं, लेकिन हाँ चलो चार गुना ही बोल देते हैं कि आपने जो पैसा इन्वेस्ट किया है उसका फोर टाइम्स आपको मिलता है Mutual Funds के अंदर से। तो अभी अभी जो मैंने आपको बताया है इसको आप आरडी, पीपीएफ और Mutual Funds के बीच में डिफरेंस मत समझिएगा, क्योंकि तीनों ही इन्वेस्टमेंट इंस्ट्रूमेंट्स अलग अलग हैं। ये सब कुछ आपकी अवेयरनेस और नॉलेज के लिए था और खासतौर पर उन लोगों के लिए जो कि बिल्कुल एक्सट्रीम बिगिनर्स हैं, जिनको आरडी, एफडी, पीपीएफ के बाहर जाकर Mutual Funds में अपना पैसा इन्वेस्ट करके कितना पैसा बनाया जा सकता है इसके बारे में कोई अंदाजा नहीं है। आरडी यानी कि रिकरिंग डिपॉजिट अगर किसी को नहीं पता तो उसको बता देता हूँ कि आरडी एक एफडी होती है, बस फर्क यहाँ पर यह होता है कि एफडी में आप डालते हैं लमसम अमाउंट, लेकिन आरडी में आप इक्वल मंथली इंस्टॉलमेंट्स में अपनी इन्वेस्टमेंट्स कर सकते हैं लॉन्ग टर्म के लिए। तो पाँच हज़ार रुपये पर मंथ इन्वेस्ट करके आपको बीस साल बाद एक तरफ मिल रहे हैं पच्चीस लाख रुपए अगर हम आरडी और पीपीएफ की बात करते हैं। वहीं दूसरी तरफ Mutual Funds आपको देते हैं लगभग पचास लाख रुपए, यानी कि उन इन्वेस्टमेंट्स का डबल। तो अब आप मुझे ये बताइए कि आप अपना पैसा इन्वेस्ट करना कहाँ पसंद करेंगे। खैर बताने की जरूरत नहीं है, आप समझदार हैं, आप जानते हैं। अब आप में से कुछ लोग ये सोच रहे होंगे कि मेरे भाई ये बताओ कि ये जो बीस साल बाद हमें पचास लाख रुपए मिलेंगे म्यूचुअल फंड से, इन पचास लाख रुपए की कीमत उस समय में क्या होगी। ऑब्वियसली जिस तरीके से इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, इन्फ्लेशन की वजह से इनकी वैल्यू कम होगी। देखिए बात बिल्कुल सिंपल है, वैल्यू तो आपके एफडी वाले पैसों की भी नहीं होगी, वैल्यू तो आपके पीपीएफ वाले पैसों की भी नहीं होगी, एटलीस्ट इनकी वैल्यू उनसे ज़्यादा तो होगी। दूसरी चीज़ ये है कि वैल्यू तो आपके पाँच हज़ार रुपये जो मंथली इन्वेस्टमेंट अमाउंट है उनकी भी कुछ नहीं होगी। और इन्फ्लेशन कैलकुलेटर के हिसाब से अगर हम देख लेते हैं तो आपके इन पाँच हज़ार रुपये के SIP अमाउंट की वैल्यू बीस साल बाद होगी पंद्रह सौ रुपये। मतलब बीस साल बाद आप ही का बच्चा आपसे कहेगा कि पापा पाँच हज़ार रुपये दे दो, आज पिज़्ज़ा खाने का मन है। तो कहने का मतलब ये है कि पूरे बीस साल तक आप सिर्फ पाँच हज़ार रुपये तो इन्वेस्ट करेंगे नहीं। इन्फ्लेशन बढ़ेगा तो आपकी सैलरी भी बढ़ेगी। इन्फ्लेशन अगर पाँच परसेंट या छः परसेंट बढ़ रहा है तो हो सकता है आपकी सैलरी भी पाँच या छः परसेंट बढ़ जाए एज अ मिनिमम। सैलरी बढ़ेगी तो आप जो इन्वेस्टमेंट अमाउंट है उसको भी बढ़ाएंगे। तो एक तरह से बात वहीं की वहीं है, इन्फ्लेशन और आपका जो इन्वेस्टमेंट अमाउंट है वो एक दूसरे को आपस में बैलेंस करेंगे, तो आपको जो फाइनल अमाउंट मिलेगा उस अमाउंट की वैल्यू लगभग उतनी तो होनी चाहिए जितना कि हमने अभी कैलकुलेट करके देखा है। और एक चीज़ जो हमने स्किप कर दी थी SIP कैलकुलेटर के अंदर वो ये कि अगर हम स्टेपअप को कर देते हैं पाँच परसेंट, तो पाँच परसेंट के ही स्टेपअप से, यानी कि अगर आप हर साल अपनी इन्वेस्टमेंट्स को पाँच परसेंट से बढ़ाते हैं तो सिर्फ इतने से चेंज से आप देखेंगे कि आपके जो रिटर्न्स हैं वो बढ़ के हो जाते हैं seventy seven lakh seventy one thousand rupees. और ऑनेस्टली बताऊं तो ये तेरह परसेंट का जो ग्रोथ रेट है ये भी मैंने बस सही सही लिया है, जिससे कि आपकी एक्सपेक्टेशन बहुत ज़्यादा ना बढ़े। तो मेरे ख्याल से कम से कम तेरह परसेंट के रिटर्न्स तो आप लॉन्ग टर्म में बीस साल के ड्यूरेशन में एक्सपेक्ट कर ही सकते हैं। तो आपको इन्फ्लेशन और बीस परसेंट रिटर्न्स या पच्चीस परसेंट रिटर्न्स, मतलब इतनी सारी चीज़ों के बारे में अभी नहीं सोचना चाहिए, आपको सिर्फ ध्यान देना चाहिए अपनी इन्वेस्टमेंट्स के ऊपर।
जितना ज़्यादा आप इन्वेस्ट कर पाएंगे आपको फ्यूचर में ऑब्वियसली वो वैल्यू उतनी ही ज़्यादा इंक्रीज होकर मिलेगी। तो ये तो हो गई शुरुआती बात आपको मोटिवेट करने के लिए कि पाँच हज़ार रुपये के SIP अमाउंट से आप कितना पैसा बना सकते हैं और कहाँ से बना सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि अगर हम मंथली पाँच हज़ार रुपये इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो कितने Mutual Funds में इन्वेस्ट करना आपके लिए सही रहेगा। देखिए, अगर मैं म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री के एक्सपर्ट्स की बात करता हूँ तो हर एक्सपर्ट का यही कहना है कि आपको अपने पोर्टफोलियो में Mutual Funds की जो लिस्ट है उसको छोटे से छोटा रखना चाहिए। और मैं अगर अपनी खुद की बात करता हूँ तो अगर आज मेरे पास पाँच हज़ार रुपये होंगे मंथली इन्वेस्ट करने के लिए तो मैं यहाँ पर इन्वेस्ट करना प्रीफर करूंगा सिर्फ दो Mutual Funds के अंदर। मतलब मुझे लगता है कि इतने SIP अमाउंट पे दो Mutual Funds में अपना पैसा इन्वेस्ट करना आपके लिए इनफ होगा। तो बेसिकली मैं इन्वेस्ट करूंगा एक index fund में और एक smallcap fund में। index fund मैं यहाँ पर इसलिए चूज कर रहा हूँ क्योंकि index funds का क्योंकि एक्सपेंस रेशियो कम होता है तो मेरी यहाँ पर लॉन्ग टर्म में जो 20 साल का ड्यूरेशन है या उससे ज़्यादा का ड्यूरेशन है उसमें कॉस्ट मेरी कम रहेगी। यानी कि एक्सपेंस रेशियो के फॉर्म में मैं अपने पास से पैसा बाहर एएमसी को या फिर फंड मैनेजर्स को कम से कम दूंगा, तो ऑब्वियसली मेरे जो रिटर्न्स हैं, जो पैसा मुझे वापस मिलने वाला है वो पैसा अपने आप ही बढ़ जाएगा। और जब हम एक लंबे ड्यूरेशन की बात करते हैं तो लंबे ड्यूरेशन में index fund जो लार्ज कैप फंड्स होते हैं या फिर flexicap funds होते हैं इनके बराबर के रिटर्न्स ही दे देते हैं। और वहीं अगर हम smallcap fund की बात करते हैं तो सब जानते हैं कि स्मॉल कैप कैटेगरी बहुत अच्छे रिटर्न्स देती है, रिस्क हाई होता है मैं जानता हूँ, वॉलेटिलिटी हाई होती है, ये सब लोग जानते हैं। लेकिन अगर मैं फंडामेंटली एक अच्छा smallcap fund चूज कर लेता हूँ अपनी इन्वेस्टमेंट्स करने के लिए तो इसमें प्रॉब्लम क्या है? तो मुझे किसी टॉप और हाई रिस्क वाले स्मॉल कैप Mutual Fund में अपना पैसा इन्वेस्ट नहीं करना है, मुझे एक बेटर रिटर्न्स वाले बेटर रिस्क एडजस्टमेंट के साथ जो स्मॉल कैप Mutual Fund होगा मुझे उसमें अपना पैसा इन्वेस्ट करना है, क्योंकि बात यहाँ पर तीन या पाँच साल के इन्वेस्टमेंट्स की नहीं हो रही है, बात यहाँ पर बहुत लंबे ड्यूरेशन की हो रही है। तो कुछ ऐसे ही Mutual Funds मैंने आज के इस वीडियो में इंक्लूड किए हैं और मैंने यहाँ पर एक थर्ड एडिशनल म्यूचुअल फंड भी इंक्लूड किया है, खासतौर पे उन लोगों के लिए जिन लोगों को दो Mutual Funds में अपना पैसा इन्वेस्ट करना बहुत कम Mutual Funds में अपना पैसा इन्वेस्ट करना लग रहा होगा। तो मेरी रिक्वेस्ट आप लोगों से यहाँ पर यही होगी कि पाँच हज़ार रुपये की SIP पे तीन म्यूचुअल फंड से ज़्यादा Mutual Funds में अपना पैसा इन्वेस्ट मत करना। तो अब बात करते हैं इन तीनों Mutual Funds के नाम की, यानी कि ये कौन कौन से Mutual Funds हैं जो कि आप अपने लिए चूज कर सकते हैं। तो सबसे पहला फंड हमारे पास आता है एक index fund जो कि है ICICI Prudential Nifty index fund direct growth. Second fund हमारे पास आएगा स्मॉल कैप कैटेगरी से जो कि है Nippon India smallcap fund direct growth. मेरे पास एक और चॉइस है आपके लिए, अगर आपको nippon india smallcap fund में इन्वेस्ट नहीं करना है, दूसरी चॉइस है SBI smallcap fund direct growth. तो एक हो गया index fund और एक हो गया smallcap fund. इन दोनों स्मॉल कैप Mutual Funds में से आप एक स्मॉल कैप Mutual Fund अपने लिए चूज कर सकते हैं। थर्ड और एडिशनल म्यूचुअल फंड हमारे पास आ जाता है एक flexicap fund जो कि है parag parikh flexicap fund direct growth. तो Mutual Funds के नाम तो आपने जान लिए, लेकिन अभी बहुत कुछ जानना और समझना बाकी है, क्योंकि सिर्फ Mutual Funds के नाम जान लेने से, उसमें बस नाम सुन के इन्वेस्ट कर देने से कुछ नहीं होगा। आपको यहाँ पर यह भी जानना होगा कि मैंने इन Mutual Funds को किन किन बेसिस पे शॉर्टलिस्ट किया है और आपको किन किन पैरामीटर्स पे ध्यान देना चाहिए किसी भी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करने से पहले। लेकिन उससे पहले बात करते हैं डायरेक्ट Mutual Funds में अपने इन्वेस्टमेंट्स करने के लिए एक इंटरेस्टिंग प्लेटफॉर्म के, जिसका नाम है Shoonya। तो जैसे कि मैं बात कर रहा था अपनी कॉस्ट को कम से कम रखने की, तो Shoonya जैसे इस प्लेटफॉर्म का नाम है, यानी कि अगर आप डायरेक्ट Mutual Funds में, स्टॉक्स में, ईटीएफ्स में अपनी इन्वेस्टमेंट्स करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको किसी भी तरह के चार्जेस पे नहीं करने होंगे, यानी कि zero brokerage charge, zero clearing fee, zero account opening fee, ज़ीरो एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस, यानी कि ये प्लेटफॉर्म कंप्लीटली फ्री है, इसके सभी तरह के चार्जेस शून्य है। ऑब्वियसली mutual funds और स्टॉक्स में Invest करते टाइम जो नॉर्मल स्टॉक एक्सचेंज चार्जेस हैं, स्टैम्प ड्यूटीज हैं, वो सब तो आपको पे करनी ही पड़ेंगी। उसके अलावा यहाँ पर आपको कोई भी हिडन चार्ज नहीं लगेगा। और आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए आपको बता दूं कि Shoonya एक सेबी रजिस्टर्ड प्लेटफॉर्म है, यानी कि ये एनएसई और बीएसई दोनों ही स्टॉक एक्सचेंजेस पर रजिस्टर्ड है। इसके founders ex Wall Street professionals हैं विद डीप फाइनेंशियल एक्सपर्टीज, जिन्होंने अमेरिकन स्टॉक मार्केट में भी काम किया है, वहां पर भी अपनी सर्विसेज प्रोवाइड की है। तो टेक्नोलॉजी कैसे काम करती है और इसे इंडियन कस्टमर्स के लिए और भी अफोर्डेबल कैसे बनाया जा सकता है, इसी थॉट प्रोसेस के साथ ये कंपनी काम कर रही है। Shoonya आपको एआई बेस्ड स्टॉक रिकमेंडेशंस और प्रिडिक्शंस भी प्रोवाइड करता है, ranging from three days to one year, यानी कि कौन से स्टॉक्स अपसाइड जा सकते हैं, कौन से स्टॉक्स डाउन साइड जा सकते हैं। Shoonya का एक बहुत ही अच्छा फीचर जो मुझे लगता है, जो कि आप भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वो है म्यूचुअल फंड टूल। Shoonya पे आपका जो भी म्यूचुअल फंड पोर्टफोलियो है, उस म्यूचुअल फंड पोर्टफोलियो को आप यहाँ पर सिमुलेट करके देख सकते हैं। यानी कि अगर मैं क्लिक करता हूँ ट्राई नाउ पे, तो ये हमें ले आएगा म्यूचुअल फंड सिमुलेटर पे। यहाँ पर आप अपना पोर्टफोलियो चूज कर सकते हैं, जो भी म्यूचुअल फंड पोर्टफोलियो आपका Shoonya के ऊपर है। उसके बाद जैसे कि आप ग्राफ पे देख सकते हैं, यहाँ पर मेरे पास एग्जिस्टिंग अभी मैंने म्यूचुअल फंड सेलेक्ट किया हुआ है nippon India small cap fund, और यहाँ पर उसकी परफॉर्मेंस हमें इस ग्राफ पे देखने को मिल जाएगी। तो इस म्यूचुअल फंड की वजह से मेरे पोर्टफोलियो की परफॉर्मेंस कैसी जा रही है, मैं पोर्टफोलियो पे क्लिक करके वो चेक कर सकता हूँ। तो निप्पॉन इंडिया स्मॉल कैप के साथ साथ अगर मैं कोई दूसरा म्यूचुअल फंड यहाँ पर ऐड करना चाहता हूँ, फॉर एग्जाम्पल मैंने क्लिक किया ऐड फंड पे और मैं यहाँ पर ऐड कर लेता हूँ parag parikh flexicap fund, और साथ ही साथ हम सेलेक्ट करते हैं एक और, मैं यहाँ पर चूज़ कर लेता हूँ ICICI Prudential Nifty index fund. तो हम करते हैं सिमुलेट। तो जैसे मैं सिमुलेट पे क्लिक करूंगा तो ये मुझे बताएगा मेरे पोर्टफोलियो की performance based upon underlying three mutual fund जो हमारे पास हैं। सबसे नीचे जो ब्लैक में दिखाई दे रहा है ये है आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल का निफ्टी index fund, इसकी परफॉर्मेंस कुछ ऐसी देखने को मिल रही है। उसके ऊपर है हमारे पास parag parikh flexicap fund, जिसने निफ्टी index fund से ज़्यादा परफॉर्मेंस दी है। और सबसे टॉप पे जो ग्रीन लाइन है ये है हमारे पास nippon India small cap fund, जिसने सबसे ज़्यादा रिटर्न्स दिए हैं compare to flexicap fund और index fund. और फाइनली जो मेरा पोर्टफोलियो परफॉर्म कर रहा है वो कुछ इस तरीके से परफॉर्म कर रहा है। तो मेरे पोर्टफोलियो का क्यूमुलेटिव एनएवी कितना है वो मेरे को यहाँ पर देखने को मिल रहा है। फॉर एग्जाम्पल इस वाले पर्टिकुलर पॉइंट पे है 169 और फाइनली अगर हम देखेंगे तो ये है 178। आप इसकी मोबाइल ऐप को डाउनलोड करके या फिर इसकी वेबसाइट पे जाके, जो कि बहुत ही यूजर फ्रेंडली है, उस पर जाके ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट्स कर सकते हैं। Shoonya का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और अपने पिन कमेंट में डाला हुआ है, आप जाके चेक कर सकते हैं। तो अब हम बात करते हैं कि आज की इस वीडियो के जो mutual funds हैं मैंने उनको किस बेसिस पे शॉर्टलिस्ट किया है। तो सबसे पहला पैरामीटर आता है पिछले 10 साल का सीएजीआर, यानी कि इन mutual funds का पिछले 10 साल का सीएजीआर काफी अच्छा गया है। मैं ये नहीं कहूंगा कि इन्होंने सबसे बेस्ट या फिर सबसे टॉप सीएजीआर दिया है, लेकिन हाँ एक अच्छा सीएजीआर दिया है। सिर्फ सीएजीआर के बेसिस पे किसी म्यूचुअल फंड को सिलेक्ट नहीं कर सकते, इसलिए बाकी पैरामीटर्स भी जाना जरूरी है। उसके बाद आता है expense ratio compare to other funds, क्योंकि बात यहाँ पर लॉन्ग टर्म की हो रही है और लॉन्ग टर्म में आप अपनी कॉस्ट जितनी कम रख सकते हैं आपके लिए उतना अच्छा है। इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि आपको सबसे कम एक्सपेंस रेशियो वाला म्यूचुअल फंड चूज करना चाहिए, ऐसा करना ठीक नहीं होगा। किसी म्यूचुअल फंड को मैनेज करने के लिए अगर आपसे एक कॉस्ट ली जाती है, यानी कि अगर आपसे एक्सपेंस रेशियो चार्ज किया जाता है, तो ये कुछ सोच समझ के ही चार्ज किया जाता होगा। तो एक सही एक्सपेंस रेशियो होना यहाँ पर बहुत जरूरी है। उसके बाद हम बात करते हैं रिस्क एडजस्टेड रिटर्न्स की, यानी कि शार्पे रेशियो की। मैंने कई बार अपनी म्यूचुअल फंड कंपैरिजन वाली वीडियो में शार्पे रेशियो को रखा है as a parameter. Sharpe ratio जिस म्यूचुअल फंड का जितना अच्छा होगा compare to other mutual fund, वो म्यूचुअल फंड आपके लिए उतना ही अच्छा होगा, यानी कि जितना रिस्क आप उस म्यूचुअल फंड पे ले रहे हैं, उस रिस्क के बदले में आपको उतने ही अच्छे रिटर्न्स वो म्यूचुअल फंड दे भी रहा है। तो Sharpe ratio in mutual funds का अपनी कैटेगरी में अच्छा है। उसके बाद फाइनली और मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज आती है रिटर्न्स कंसिस्टेंसी की। रिटर्न्स की कंसिस्टेंसी हमें पता चलती है रोलिंग रिटर्न से। तो index fund क्योंकि खुद एक बेंचमार्क होता है तो उसको तो हम किसी बेंचमार्क से कंपेयर नहीं कर सकते, इसलिए उसके रोलिंग रिटर्न्स मैंने यहाँ पर इंक्लूड नहीं किए हैं। उसके अलावा जो दूसरे Mutual Funds हैं, जो smallcap fund हमने लिए हैं और जो flexicap fund हमने लिया है, इनके पिछले तीन साल के रोलिंग रिटर्न्स मैंने चेक किए हैं सिंस इंसेप्शन। और क्योंकि तीनों ही फंड्स ने अच्छी परफॉर्मेंस दी है कंपेयर टू देयर बेंचमार्क्स, इन्होंने सिंस इंसेप्शन अपने बेंचमार्क्स को लगातार बीट किया है, उससे ज़्यादा ही रिटर्न जनरेट करके दिए हैं। तो वीडियो को पॉज करके इन तीनों ही फंड्स की परफॉर्मेंस को आप इन ग्राफ्स पे देख सकते हैं और साथ ही साथ इन तीनों का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी ऐड कर दिया है, जिससे कि आप खुद जाकर तसल्ली से चेक कर सकते हैं। अब आ जाते हैं इस वीडियो के फाइनल और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पे। तो जैसे कि मैंने कहा था कि अगर मुझे खुद पाँच हज़ार रुपये पर मंथ Invest करने होंगे तो मैं चूज़ करूँगा अपने लिए दो Mutual Funds. तो मैं यहाँ पर चूज़ करूँगा एक index fund और एक smallcap fund. Index fund में मैं डालूंगा पाँच हज़ार रुपये में से पैंतीस सौ रुपये और बाकी के पंद्रह सौ रुपये मैं Invest करूंगा smallcap fund में बेस्ड अपॉन माई एज, जो कि है पैंतीस साल। अगर आपकी एज कम है तो आप अपना एलोकेशन स्मॉल कैप में बढ़ा सकते हैं बेस्ड अपॉन योर कंफर्ट। और वहीं अगर हम flexicap fund की बात करते हैं तो flexicap fund mostly large cap fund ही होते हैं, क्योंकि इनका major allocation large cap stocks के अंदर होता है, थोड़ा सा मिड कैप और थोड़ा सा स्मॉल कैप के अंदर होता है। Parag Parikh flexicap fund और ICICI प्रूडेंशियल का निफ्टी index fund, अगर हम इन दोनों के बीच में ओवरलैपिंग की बात करते हैं तो मैंने वो भी कैलकुलेट करके देखी है, इनके बीच में ओवरलैपिंग है थर्टी परसेंट की, जिसको हम बहुत ज़्यादा नहीं बोलेंगे। तो अगर आपको लगता है कि आपके पास कुछ एडिशनल अमाउंट है तो आप इन दोनों फंड्स के साथ parag parikh flexicap fund को ज्वाइन कर सकते हैं। और फाइनली मैंने इस वीडियो में बीस साल के ड्यूरेशन की बात क्यों की है, तो अगर हम वापस चलते हैं SIP कैलकुलेटर की तरफ, तो अगर मैं इस बीस साल के ड्यूरेशन को कम कर देता हूँ दस साल, यानी कि अगर हम सिर्फ दस साल के ड्यूरेशन की बात कर रहे होते तो दस साल के ड्यूरेशन में आप पाँच हज़ार रुपये पर मंथ Invest करके बना पाते चौदह लाख तिहत्तर हज़ार रुपये, वो भी तब अगर आप पाँच परसेंट का स्टेप अप यहाँ पर चूज करते। तो दस साल में चौदह लाख रुपए का अमाउंट मतलब एक बहुत बड़ा अमाउंट हमें देखने को नहीं मिल रहा है, वो इसलिए क्योंकि असली कंपाउंडिंग आपको यहाँ पर दस साल के बाद दिखाई देगी। तो अगर मैं दस साल के ड्यूरेशन की जगह इसको चूज़ कर लेता हूँ पंद्रह साल का ड्यूरेशन, तो आप देखेंगे कि जहाँ दस साल के ड्यूरेशन में आपको मिल रहे थे कितने, चौदह लाख सत्तर हज़ार रुपये के आसपास, वही पंद्रह साल के ड्यूरेशन में आपके पैसे बन जाते हैं पैंतीस लाख सड़सठ हज़ार रुपये। यानी कि आप देख रहे हैं कि यहाँ पर आपको महज पाँच साल में कितनी बड़ी ग्रोथ देखने को मिली है। और वहीं अगर हम इन पंद्रह साल की जगह इसको कर देते हैं बीस साल, तो जैसे कि हमने देखा ही है कि बीस साल में वही अमाउंट बन जाता है सतहत्तर लाख इकहत्तर हज़ार रुपये। तो जब बात इन्वेस्टमेंट्स की आती है तो आप अपनी इन्वेस्टमेंट्स जितने लंबे ड्यूरेशन के लिए करेंगे आपको यहाँ पर ग्रोथ उतनी ही अच्छी देखने को मिलेगी। छोटे ड्यूरेशन में जो ग्रोथ आपको मिलती है, हो सकता है कि वो ग्रोथ आपको बहुत ज़्यादा इंप्रेस ना करे। तो अगर आपको एक अच्छा अमाउंट चाहिए जो कि रियल में आपकी ज़िंदगी को फ्यूचर में आसान बना दे, तो आपको यहाँ पर लंबे समय के लिए अपनी इन्वेस्टमेंट्स करनी चाहिए। तो इस वीडियो में बीस साल यानी कि बीस साल नहीं है, बात उससे आगे की भी है। अगर आप डायरेक्ट Mutual Funds में अपनी इन्वेस्टमेंट्स करना चाहते हैं तो Shoonya का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और अपने पिन कमेंट में डाला हुआ है, आप जाके चेक कर सकते हैं। आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करके मुझे ज़रूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जल्दी ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.